नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Agriculture Tech में। मैं आपका मित्र जीवन पाटीदार। आज हम बात करेंगे जो आप ये खरपतवार देख सकते हैं कि हमारे सामने कई प्रकार के खरपतवार हैं और हमारे खेतों के आसपास अभी भी इस गर्मी में, झुलती गर्मी में उग रहे हैं। और हमारे खेतों का जो क्या क्यारा जिसे आप खेतों के किनारे बोलते हैं, और इस किनारों पर कई प्रकार के देख सकते हैं कि ये खरपतवार दिखाई दे रहे हैं। तो इन खरपतवार को नष्ट करने के लिए और जो हमारी सोयाबीन की फसल आ रही है उसके आसपास के जो बरसात के समय में होने वाले पानी, गिरने वाले पानी के साथ ही उगने वाले जो खरपतवार होते हैं वो बहुत फैल फैलते हैं और एकदम बिल ग्रोथ करते हैं। और इनको ख़त्म करने के लिए किसान साथियों जो प्रोडक्ट हम लाए हैं और मैं आपको आज प्रोडक्ट बताने वाला हूँ, तो उसके बारे में आज चर्चा करेंगे कि ख़त्म किस प्रकार होंगे और इसका जल्दी से जल्दी दो से तीन दिन के अंदर रिज़ल्ट आने वाला यह प्रोडक्ट बहुत लाभकारी है। तो किसान साथी इसको आप देखिए और इसका यूज़ भी कीजिए, इसके बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट है किसान साथियों। तो आज हम बात करेंगे, आपके सामने देख सकते हैं कि ये flite 71 की मैं बात कर रहा हूँ। तो किसान साथियों flite 71 का एक प्रोडक्ट है जो सौ, जो कि ये आप देख सकते हैं कि 100 ग्राम का जो पाउच है, तो आप इस पाउच को डालने से ही तीन दिन के आपका रिज़ल्ट आएगा। और इस पाउच का जो कंटेंट है, क्या कंटेंट है, HERBICIDE है किसान साथियों। HERBICIDE में ये होता है कि जितने भी हमारे चौड़ी पा चौड़ी पत्ती वाले, सक्री पत्ती वाले इसके अंदर आ जाते हैं पौधे, और जो खरपतवार होते हैं, जो बिन बुलाए मेहमान होते हैं, जो बिना किसी बोए उग जाते हैं, हम हम उसी को हम खरपतवार कहते हैं। और इसका जो निंदाई करने के बाद भी दोबारा उग जाते हैं। तो किसान साथी अब बात करते हैं इसकी स्प्रे की। तो किसान साथी स्प्रे करने के लिए आप इसका सबसे पहले इस 100 ग्राम का जो पाउच आता है, एक पाउच, इसको आप अच्छी तरह से घोल लीजिएगा। जिस प्रकार हम घोल रहे हैं किसान साथियों, इसी प्रकार आपको घोलना है। और कोई सत, इसके अंदर जो आपको सतर्कता ये रखनी है कि आप हाथ और मुंह इसी दवाई से दूर रखिएगा। और इसके जो सौ एक पाउच, एक पाउच आपको एक टंकी के अंदर ही डालना है। और एक टंकी के अंदर डालने के बाद इसका अच्छी तरह से पानी भर के इसका अच्छी तरह से स्प्रे कीजिए। और किसान साथियों मेरे को रिज़ल्ट आने पर आप इस वीडियो में कमेंट भी कीजिएगा। अगर आपको रिज़ल्ट आए तो आप इसका ज़रूर कमेंट कीजिए और इसको शेयर भी कीजिए और आगे से आगे इस वीडियो को फैलाइए ताकि हमारे किसान साथी इस खरपतवार को बढ़ने पर इसको रोक सके। तो किसान साथियों आज के लिए इतना ही, अगली बार और अच्छा वीडियो लाएंगे हम। और जल्दी से जल्दी मैं सोयाबीन का जो आने वाली फसल है उसके बारे में चर्चा करूँगा। और हो सकता है तो जल्दी से जल्दी इसकी जो पीला मोजेक होता है उसके बारे में डिस्कशन करने के लिए जल्दी से जल्दी मैं इस कुछ एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को देखिएगा पूरा और उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा किसान साथियों। धन्यवाद किसान साथियों।